हलो फ्रेंड्स मैं सुनील चोधरी दीफोम जेपूर से और अभी आपको एक बहुत एक प्यारा सा एक फ्लेट में आपको दिखाने वाला हूँ जो कि आपको इसका फ्रेंट एलिवेशन देखने को नहीं मिलेगा आप देखे एक बार हम वीडियो इसका स्टार्ट करते हैं मैं एंट्रेंस से तो आप एक बार यहां पर लोबी एरिया देखिए काफी बढ़िया तरीके से इसी डिजाइन किया हुआ है सामने की तरफ आपका आप देखोगे तो टाइल का जो वर्क है वो बड़ा खूरचूरत है आप देखिए यह जो प्रोजेक्ट अभी हम देख रहे हैं यह के बीसी डाइमंड के नाम से यह प्रोजेक्ट और के बीसी ग्रूप द्वारा इसे डॉप किया हुआ है के बीसी जो गुरूप है उनका लिफ्ट मेनुफेक्चरिंग का भी वर्क है तो यहाँ पर आप लिफ्ट देख सकते हैं यह जो लिफ्ट यहाँ पर लगी हुई है यह कोही नूर की ही लगी हुई है के बीसी कोही नूर बिल्डर्स का ग्रूप है और इसमें देखिए आप एंटर करते ही सबसे पहले आप का होल का एरिया है जिसमें लिविंग डाइनिंग आप देख सकते हैं बहुत ही स्पेशिय साइज में आपको यहाँ पर मिलने वाला है आप देखिए एंटरेंस के ज़र सामने की तरफ आप देखोगे तो सिक्सीटर यहाँ पर डाइनिंग एरिया लगा हुआ है चाहे तो आप इसे 8-seater तक बढ़ा सकते हैं पीछे की तरफ आप देखोगे तो वुडन का जो वर्क है वाकरी लाजवा वर्क आपको मिलने वाले है और यह जो फ्लेट अभी हम देख रहे हैं यह फ़र्णिष्ट आपको मिलने वाला जैसा भी देख रहे है एज़िट आपको मिलने दोनों साइड जो फेन है वो भी मोडरन टाइप के है बीस्क में जो लाइटिंग जो वर्क है यह देखिए किता खूबशुरत है और साइड में आपका सोफा यहां पर अरेंज किया हुआ है सोफा आप देख सकते हैं लगबग 7-seater यहां पर अरेंज किया हुआ है सेंटर पर यहां पे है और इंके पीछे का जो वहाय बेक साइड जो वर्क है वो देखिये इतना खूबशुरुत है इंटीजियर जितना भी आपर वयक है बहुत ही खूबशुरत आपको मिलने वाला है जिन पर देखे डेकोरेटिव आइटम से यहां पर रखे हुए है और शोफा लाइट का वर्क किया हुआ है साइड में देखिए यहां काफी अच्छा स्टोरे स्पेश आपको यहां पर मिल जाता है नीचे की तरफ इसमें ड्रोवर्स है अब देखिए इसका लेयाउट में आपको बता देता हूं तो पिछे की तरफ यहां पर किच्छन का एरिया है और आपको बालकिनी एरिया मिल रहा है साइड में अपना बेड्रूम है जिसमें की अटेच में बाथ रूम है सामने की तरफ दो बेड्रूम है जो उनमें भी दोनों में अटेच बाथ रूम आपको मिलने वाला है अब आपको यहां पर जो वोस्वेशन एरिया तयार करा के दि पीछन है डबल जिंक का यहां पर मिल रहा है और इसमें वार आप इदर से देखते होई आयेगा डबल सिंग है यहां पर और कांटर टोब आप देख सकते हैं ग्रेनाइट का यहां पर यूज किया हुआ है उपर के तरफ टाइल वर्क है एंड इसमें आप सामने की तरफ देखोगे तो एको काउंटर टॉप आपको यहां पर साइड में मिल जाता है उपर की तरफ इसमें केबिनेट्स दे हुए है यह देखे सकते हैं पार्टिशन काफी बढ़ी है यहां पर की हुए है और इसमें जैसे उपर की डिजाइन से आप देखोगे तो फोर्सलिंग का जो वर्क है वो बड़ा खूप सुछत आपको यहां पर मिल रहा है यहां उपर के जो केबिनेट्स है इनमें आप लाइटिंग वगेरा भी देख सकते हैं हाइड्रोलिक इनमें वर्क किया गया है और बीच में यहां पे दी हुई है आपकी चिम्निा पिछे की तरफ आपका बालकनी एरिया है जिसमें कि आप देखे सकते यू पीजर दोर यहां पर लगाया हुआ है पीछे बालकनी इरिया है और यह जो डोर है आपका साउंवन वक्टट रुट डोर है यह हमने एक इffiti द में आपको wardrobe भी बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है हम देख लेते हैं फैस्ट बेड्रूम और अब देखे आप बेड्रोम के जो डोर है वह भी आप देखोगे तो यह भी बड़े स्टाइड में आप देखोगे वुडन का यहां पर वाड्रोब है और पर देख सकते काफी यूनिक्स यहां पर फोस्लिंग की डिजाइन से और यहां आपको मिल रही इसमें स्लाइडिंग डोर के साथ आपको विंडो तो वेंटिलेशन तो आपको यहां पर प्रोपर मिल ही रहा है यहां आप देखिए बात्रूम जो है इसमें टाइल वर्क बढ़िया है बाकी असेसरी आपको कंप्लीट यहां पर लगा के दी जा रही है यह हमने यहां पर फैस्ट सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए बागे देखते हैं आगे की जो वेडरूम है हो और अगर आप किसी अलगतर है की प्रोपर्टी सर्च कर रहे हैं तो वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां आपने ब बेड और बेड जो वर्क है यह बड़ा प्यारा है काशी यूनिक है जैसे यहां पर हैड के तरप आप देखोगे तो लेंपलाइट के साथ यहां का यह जो वर्क है मेटल फिनिस के साथ जो दिया जा रहा है यह देखिए कितना खूबशूरत है यहां साइड में है डिटेस्ष दी हुई है, यह है आपका बात्रूम और इस बेड्रूम में मिल रही है आपको सामने की तरफ बालकेनी तेख बड़ आप बालकेनी व्यू देख लीजिए यहां से जिसमें टेप को गेरा सब कुस दी हुई है सामने की तरब भी काफी अपार्टमेंट यहां पे बने हुए है और में जो मार्केट है यहां से ज़स्ट वोकिंग डिस्टेंस पे है बहुत एक प्राइम लोकेशन की आज मैं आपको यह प्रोपर्टी विजिट करा रहा हूँ और यहां है आपका लास्ट बेड्रूम यह जो बेड्रूम है यह काफी बड़ी साइज में आपको मिल रहा है इसमें भी डबल बेड यहां पे लगाया हुआ है पीछे का जो वर्क है तीनों बेड्रूम में आपको डिफरेंट तरीके का मिल रहा है chilling का जो work है वो आपको सभी जबाइट different मिल रहा है AC fitting के point जहाँ पे need है वहाँ पे आपको मिल जाते है इसमें आप एक बार work देखिए बेक साइड का बहुती बहतरिन तरीके का आपको यहाँ पे work मिल रहा है wardrobe का option आपको यहाँ भी मिल जाता है और आपको ड्रेसिंग एरिया का पार्ट इस बेड्रूम में भी अट्येश में बाथरूम है तो बाथरूम एक बार आप देख लीजिये यहां फ्रेंट में है आपका बाल्कनी यरिया जो की स्लाइ्डिंग डौर के साथ आपको मिल रहे है इक बाल्कनी अरिया और यहां से एक बार देखिए लग बगयब भी 30-50 बजरें सामके और यहां जाप यो देखिया вкусigo न जगए- आ glad और त़ दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आज मैंने जो आपको प्रोपर्टी दिखाई यह कैसी लगी कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताईए और आपकी इस तरह की प्रोपर्टी देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में लिग दीजिएगा बाकि अगर आपके कोई विल्ड यह द्वारा डॉलप की हुई अपने प्रोपर्टी देखी है साधे चोधा सोई स्कॉयर फिट में बनी हुई फर्णीश 3 भी एसके का फ्लेट आस्किंग इसकी 65 लाग रुपे कॉंटेक डिटेल नीचे दी हुई है विजिट के लिए कर दीजे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नहीं प्रोपर्टी के साथ